हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसा कि आप लोगों को थंबनेल के माध्यम से पता चल गया होगा कि आज हम लोगों की narration की तीसरी नंबर क्लास है। हम लोगों को ध्यान दीजिए क्या है, आज हम लोगों की narration की तीसरी क्लास है। इसका मतलब ये कि narration की एक और दो दो क्लासेस हम लोग यूट्यूब पर पढ़ चुके हैं। तो यदि आप लोगों ने अभी तक उसे वॉच नहीं किया है तो देख लीजिए। ये हम लोग, हमने आपको होमवर्क दिया था तो उसका I hope आप लोग सॉल्यूशन किए होंगे। आइए फिर से एक बार सॉल्यूशन इसका देख लेते हैं हिंट के तौर पर, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो ध्यान दीजिए क्या है क्वेश्चन हमारा, क्या है ध्यान दीजिए। पहला क्वेश्चन है he said he writes a letter. तो यहाँ पर क्या लिखा है, ही राइट्स आ लेटर। अगर यहाँ पर राइट्स लिखा है तो कौन सा टेंस है? पहली बात ये जो direct speech ये कौन सा टेंस है, ये है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। तो इसका चेंज किसमें होगा, इसका चेंज होगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो यहाँ पर देखिए हो क्या जाएगा, ध्यान दीजिए, he said लिखेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखेंगे हम लोग he said, ही हो गया। उसके बाद फिर क्या लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे सेड, he said हो जाएगा। इसको इरेज कर देते हैं। उसके बाद ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, he said हो गया। उसके बाद फिर कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या लगाएंगे, that. I hope आप लोगों को पता होगा, दैट लगा देंगे। उसके बाद फिर ही हमारा क्या, ही हमारा है थर्ड पर्सन, ये नो चेंज होगा। फिर से क्या लिख देंगे, ही लिख देंगे। उसके बाद फिर राइट है, तो राइट की सेकेंड फॉर्म क्या होती है, राइट की सेकेंड फॉर्म होती है रोट। हम लोग क्या लिख देंगे, रोट। बाकी वैसे ही छाप देंगे आ लेटर। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो ये हो जाएगा हमारा पहला सॉल्यूशन। अब देखते हैं दूसरा सॉल्यूशन क्या है। दूसरा सॉल्यूशन ध्यान दीजिए क्या है, Mohan said she does not sing a song. ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस है। तो कैसे पता चलेगा ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो यहाँ पर देखिए डज not या do not मिलेगा देखने के लिए निगेटिव में। तो क्या हो जाएगा, मोहन सेड, तो मोहन सेड हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा मोहन सेड, मोहन सेड, उसके बाद फिर कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा को हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, सॉरी क्या हो जाएगा, दैट। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा दैट। उसके बाद फिर क्या है, सी है, यहाँ पर ध्यान दीजिए शी डज not sing, तो सी हमारे क्या है, थर्ड पर्सन, तो नो चेंज होगा, मतलब सी ही रहेगा। उसके बाद ये कौन सा टेंस है, ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस है, तो किसमें चेंज हो जाएगा, पास्ट इंडेफिनिट के निगेटिव में। तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस के हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, did plus उसके बाद फिर क्या लगा देंगे, not, did not. उसके बाद फिर वही पूरा छाप देंगे, सिंग अ सॉन्ग। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अब मैं केवल बता देता हूँ, आप लोगों ने अगर वर्क किया है तो मिला लीजिएगा, डायरेक्ट मैं बता दे रहा हूँ। जैसे देखिए राम सेड है तो क्या हो जाएगा, Ram said that he was wrong, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला ध्यान दीजिए indirect क्या है, the teacher said she is a weak student. तो the teacher said, उसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, ध्यान दीजिए दैट हो जाएगा। उसके बाद फिर सी हमारा क्या है, third person, no change, she का सी रहेगा। ईच का क्या हो जाएगा, ईच का हो जाएगा वाज, और उसके बाद वाज हो जाएगा। उसके बाद फिर ए वीक स्टूडेंट वैसे ही छाप देंगे। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अगला क्या है, my father, my father said Mohan is writing a letter. मेरे पिताजी ने कहा मोहन राइट पत्र लिख रहा है, एक पत्र लिख रहा है। तो कौन सा टेंस है ये, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। किसमें चेंज होगा, पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। और पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के हेल्पिंग वर्ब वाज या वर होती है, प्लस वर की फर्स्ट फॉर्म में I N G, जैसा कि आप लोगों को पता होगा। तो यहाँ पर my father said, उसके बाद फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, दैट हो जाएगा। उसके बाद फिर Mohan third person no change, is की जगह वॉच कर देंगे, इज की जगह क्या कर देंगे, इज की जगह वॉच करके बाकी पूरा छाप देंगे। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अगला ध्यान दीजिए छः नंबर क्या है, she said that she had done her work हो जाएगा, ये भी सही है। Radha said, Radha said that Ravi, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए पोस्टेड हमारी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो किसमें चेंज होता है, पास्ट परफेक्ट में। तो यहाँ पर रवि के बाद आप लोग हैड पोस्टेड कर दीजिएगा, सही हो जाएगा। आगे ध्यान दीजिए you said, उसके बाद फिर दैट लगा दें, अंकित नहीं चेंज होगा क्योंकि थर्ड पर्सन है, was running past continuous tense है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में बनेगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाज रनिंग है तो यहाँ पर हो जाएगा हैड बीन रनिंग करके उसके बाद पूरा वैसे ही छाप दिया जाएगा। आगे ध्यान दीजिए, My mother said comma inverted comma जगह दैट लगा देंगे। She third person had played well, ये हमारा past cont sorry past perfect tense में है, तो यहाँ पर हम लोग नो चेंज करके करने का मतलब यही है कि इसी को उसी, उसी तरीके से उतार दिया जाएगा। अगला क्या है, दस नंबर ध्यान दीजिए, Ram said comma inverted comma की जगह क्या हो जाएगा, दैट हो जाएगा। उसके बाद फिर his sister third person, कोई दिक्कत नहीं, विल का क्या हो जाएगा यहाँ पर, विल का हो जाएगा वुड, आप लोगों को पता होगा, आप लोगों ने पढ़ा होगा, वुड हो जाएगा, नेवर टेल अ लाई पूरा उतार दिया जाएगा। तो ये था आप लोगों का कंप्लीट दस क्वेश्चन का सॉल्यूशन था। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं अगला कॉन्सेप्ट हम लोगों का क्या है पढ़ने के लिए। आगे बढ़ते हैं, आगे ध्यान दीजिए पढ़ना क्या है हम लोगों को, चेंज ऑफ पर्सन। क्या पढ़ना है, चेंज ऑफ पर्सन पढ़ना है अब। तो ध्यान देते हैं चेंज ऑफ पर्सन में क्या होगा, जैसे कि पर्सनल प्रोनाउन तीन प्रकार के व्यक्तियों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। पर्सनल प्रोनाउन तीन प्रकार के व्यक्तियों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। जैसे ध्यान दीजिए, इसमें फर्स्ट पर्सन आएगा, सेकंड पर्सन आएगा और थर्ड पर्सन आएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए फर्स्ट पर्सन में कौन होगा, आई, माई और मी, ये सब क्या हो जाएंगे फर्स्ट पर्सन। और सेकंड पर्सन में you, your, you, ये सब सेकंड पर्सन। और थर्ड पर्सन में ही, his, him, ये सब थर्ड पर्सन और सी, हर, ये भी हो जाएगा। देखिए फर्स्ट पर्सन क्या होता है, व्यक्ति जो बोलता है, जो बोलता है उसे हम लोग फर्स्ट पर्सन बोलते हैं। और जिस, जिस व्यक्ति जिससे बोलता है, मतलब जिससे बात की जाती है, सुनने वाला आप बोल सकते हैं लिसनर, तो वो क्या हो जाता है, सेकंड पर्सन। अगला ध्यान दीजिए, व्यक्ति जिसके बारे में बोला जाता है, ये किसी तीसरे के बारे में जब बात की जाती है तो हमारा क्या हो जाता है, थर्ड पर्सन। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे देखते हैं इसका टेबल क्या दिया गया है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए, ये ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये समझ जाएंगे तो आप लोगों का सब दुख दूर हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि ध्यान दीजिए, इधर हम लोग का फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन दिया गया है। उसके बाद सिंगुलर प्लूरल। तो ध्यान दीजिए फर्स्ट पर्सन में आई क्या होता है, सिंगुलर होता है, और वी क्या होता है, प्लूरल होता है। तो आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, मी, और वी का ऑब्जेक्टिव फॉर्म अस हो जाएगा। जब इसका पजेसिव केस देखेंगे तो माई या माइन हो जाएगा अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, और अस देखेंगे तो आवर या आवर्स हो जाएगा।
अगर इसका एम्फेटिक या रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन देखेंगे तो आई के अनुसार यहाँ पर क्या हो जाएगा, my self हो जाएगा और यहाँ पर आवर का आवर सेल्फ हो जाएगा रिफ्लेक्सिव। उसी तरीके सेकंड पर्सन भी है, इसमें यू दोनों तरह काम करता है, सिंगुलर प्लूरल दोनों रूप में यू ही रहता है और इसका ऑब्जेक्ट भी यू ही रहता है। और इसमें जब पोजीशन दिखाने की बात आती है तो योर या योर्स लगा सकते हैं और बाकी ये भी दो तरीके से बनता है, your self या your selves. आगे ध्यान दीजिए, थर्ड पर्सन में क्या है, सिंगुलर में ही सी it है तो इसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म ही का हिम हो गया और सी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा और इट का इट ही रहेगा। तो इसका पजेसिव फॉर्म क्या हो जाएगा, ही का हिम और हिम का पजेसिव फॉर्म his हो जाएगा और हर का हर या हर्ष कर देंगे, इट का इट्स हो जाएगा। बाकी इसका रिफ्लेक्सिव आप समझ सकते हैं। आगे ध्यान दीजिए क्या दिया गया है, आगे हम लोग ध्यान देते हैं तो आगे ध्यान देंगे क्या मिलेगा। प्लूरल फॉर्म में अगर दे है तो इसका ऑब्जेक्ट फॉर्म देम हो जाएगा और पजेसिव फॉर्म दियर या दियर्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा हम लोग का एम्फेटिक या रिफ्लेक्सिव फॉर्म में देम सेल्फ्स हो जाएगा। अगला ध्यान दीजिए, फर्स्ट तथा सेकंड पर्सन स्त्री या पुरुष के लिए समान शब्द ही प्रयोग होते हैं। थर्ड पर्सन में ही, his, him pulling के लिए तथा सी, हर, हर्ष स्त्रीलिंग के लिए प्रयोग किए जाते हैं। ये भी समझ में आ रहा होगा। दे, देम, दियर बहुवचन में पुल्लिंग या स्त्रीलिंग दोनों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो ये भी हम लोग को समझ में आ गया है। तो आगे ध्यान दीजिए, पर्सन बदलने के नियम। अगली हेडिंग आप लोग क्या डालेंगे, पर्सन बदलने के नियम। तो क्या है पर्सन बदलने के नियम, ध्यान दीजिए। पर्सन बदलने के नियम क्या है, यहाँ पर ध्यान देंगे हम लोग। देखिए पर्सन बदलने का नियम है केवल रिपोर्टेड स्पीच, केवल रिपोर्टेड स्पीच का पर्सन बदला जाता है, रिपोर्टिंग वर्ब का नहीं। ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। रिपोर्टेड स्पीच का मतलब ये है कि, कि हम लोग इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाले भाग का पर्सन बदलेंगे, बाहर वाले भाग का नहीं। तो ये समझ में आ गया होगा क्योंकि आप लोग क्लास की थ्योरी कर चुके हैं। तो ध्यान दीजिए, जैसे कि फर्स्ट पर्सन में क्या है, फर्स्ट पर्सन बदलने के नियम, हेडिंग बना लीजिए। प्रथम पुरुष या फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन को रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के पर्सन नंबर जेंडर के अनुसार बदल दिया जाता है। ठीक, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार, ये आप लोग याद रखिए। बस जैसे पहला एग्जाम्पल है, ध्यान दीजिए। पहला एग्जाम्पल क्या है, मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि और अच्छे से क्लियर दिखाई दे जाए। तो ध्यान दीजिए, सीता सेड I have done my homework. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए सीता सेड तो वैसे ही रहने देंगे। उसके बाद देखिए आई यहाँ पर क्या है, आई हम लोग का फर्स्ट पर्सन है, तो ये किसके अनुसार चेंज होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। और रिपोर्टिंग वर्ब होता कौन है, जो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर है ये वाला भाग। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोगों का रिपोर्टिंग वर्ब। तो इसमें सब्जेक्ट कौन है, इसमें सब्जेक्ट है सीता। तो सीता लड़की है कि लड़का है, तो आप क्या बोलेंगे, ये लड़की है। तो यहाँ पर इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर यहाँ पर हो जाएगा सी। यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा आई के अनुसार। तो यहाँ पर हो गया सी। बाकी हैव है तो इसका हम लोग पास्ट फॉर्म में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए, आगे बढ़ते हैं, इसे इरेज कर देते हैं, उसके बाद फिर से समझाते हैं। तो Sita said I have done my homework. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए सीता सेड हो गया और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाए तो क्या बना, दैट. और यहाँ पर सी किस हिसाब से आया था, क्योंकि यहाँ पर आई फर्स्ट पर्सन सीता के हिसाब से, और यहाँ सीता के हिसाब से क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा सी। उसके बाद हैव की जगह क्या हो जाएगा, यहाँ पर हैड हो जाएगा। उसके बाद फिर ध्यान दीजिए डन हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद देखिए माई के यहाँ पर क्यों हर हो गया, ये आप लोगों को समझना पड़ेगा, क्योंकि आई के हिसाब से यहाँ पर क्या लगा था, माई लगा था। आई के हिसाब से यहाँ पर माई लगा था, तो यहाँ पर सी के हिसाब से क्या लग जाएगा, यहाँ पर सी के हिसाब से हर लग जाएगा। तो I hope आप लोगों को एक्सप्लेनेशन समझ में आ गई होगी। बाकी होमवर्क उसी तरीके से उतार देंगे, ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और ध्यान दीजिए आगे क्या है, अगला पॉइंट हम लोगों को क्या है, अगला ध्यान देते उसी पर और है एग्जाम्पल, आप लोग ध्यान दीजिए और समझ लीजिए। समझेंगे क्या, ये तो आप लोग पढ़ लेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, और ज़रूर से ज़रूर पढ़िएगा नहीं तो छूट जाएगा। पहला क्या है, ध्यान दीजिए एग्जाम्पल ये भी क्या, I said I write a letter to my father. I said मैंने कहा मैं लिखता हूँ एक पत्र अपने पिताजी के लिए, मैं एक पत्र लिखता हूँ। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए I said हो जाएगा और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह दैट. अब फिर से देखिए आई फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट भी आई है तो हम लोग आई का ही आई रहने देंगे। तो बाकी ये ध्यान दीजिए क्या है, यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, मतलब क्या कि राइट क्या है हमारी, राइट क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो इसका वही बताए थे ना पास्ट फॉर्म क्या होता है, राइट का पास्ट फॉर्म रोट होता है। तो जब हम लोग पास्ट में चेंज करें क्या लिख देंगे, रोट लिख देंगे। उसके बाद फिर a letter to my father वैसे ही उतार दिया जाएगा।
तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। अगला ध्यान दीजिए, ये तो वही लिखा गया जो उसमें किया गया है। आगे ध्यान देते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, you said I write a letter to my father. अब यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट क्या हो गया, यू हो गया। तो आई फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार के क्या होगा, यहाँ पर यू के अनुसार ये भी बदल जाएगा। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, you said that. अब आई फर्स्ट पर्सन है, अगर ये फर्स्ट पर्सन है तो क्या होगा, ध्यान दीजिए जूम करके थोड़ा सा बताते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा, आई फर्स्ट पर्सन है तो यू के हिसाब से यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये यू में बदल जाएगा। उसके बाद फिर ये पास्ट प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो पास्ट में चेंज कर देंगे इसको। उसके बाद फिर यहाँ ध्यान दीजिए आई के हिसाब से क्या लगा है, आई के हिसाब से लगा है माई। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यू के हिसाब से क्या लग जाएगा, यू के हिसाब से यहाँ पर योर लग जाएगा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये भी फॉर्म। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए आगे क्या है, आगे हम लोगों का है, ध्यान देते हैं। आगे ये जो लिखा गया है बॉक्स में, ये तो आप लोग केवल पढ़ने के लिए आप लोग इसे पढ़ लीजिएगा। फिर अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, अगला एग्जाम्पल हम लोगों का क्या होगा, ध्यान दीजिए अगला एग्जाम्पल हो जाएगा they said we write a letter to our father. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए they said, तो यहाँ पर लिखा है वी, वी है क्या है हम लोगों का, ध्यान दीजिए वी हम लोगों का फर्स्ट पर्सन है। फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा, दे के हिसाब से। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा दे। ये भी समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, तो इसका क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए इनडायरेक्ट फॉर्म में, इनडायरेक्ट फॉर्म जब बनाएंगे तो होगा क्या, तो दे का दे रहेगा, उसके बाद सेड, हम लोग इसे नहीं चेंज करेंगे क्योंकि ये क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब है। हम लोग चेंज किस में करते हैं, चेंज करते हैं रिपोर्टेड स्पीच में। ये आप लोगों को पता चल गया होगा। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाएंगे तो दैट आ जाएगा। अब यहाँ देखिए दे कैसे आया है, क्योंकि यहाँ पर वी था, वी था यहाँ पर, तो ये अब सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा। सब्जेक्ट क्या है, दे है सब्जेक्ट, तो यहाँ पर फिर क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे ध्यान दीजिए, फिर राइट आ गया, राइट हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, इसका क्या हो जाएगा, रोट हो जाएगा। उसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर वी के हिसाब से क्या लगा है, आवर, वी का पजेसिव केस क्या लगा है, आवर। तो यहाँ पर दे का पजेसिव केस क्या लग जाएगा, ध्यान दीजिए दियर हो जाएगा, बाकी वैसे ही उतार दिया जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, ये जो बॉक्स वाला इसे आप लोगों के पढ़ने के लिए लिखा गया है, तो इसे आप लोग ज़रूर पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा जो ऊपर किया गया है।
आगे ध्यान दीजिए, सेकंड पर्सन बदलने के नियम। आगे देखेंगे सेकंड पर्सन बदलने के नियम। यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, जो भी पढ़ने वाले बच्चे हैं, बोर्ड एग्जाम देने वाले स्टूडेंट है, यूपी बोर्ड क्लास टेंथ या ट्वेल्थ वाले। ध्यान दीजिए क्या है सेकंड पर्सन बदलने के नियम। सेकंड पर्सन के प्रोनाउंस जो रिपोर्टेड स्पीच में आते हैं उसे ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, उसे या उन्हें, उन्हें क्या होगा, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के पर्सन नंबर जेंडर के अनुसार बदल देते हैं। किसके अनुसार, ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो आप ध्यान दीजिए, ये भी थोड़ा समझने वाली बात है। देखिए एग्जाम्पल देखते हैं, ज़्यादा समझ में आ जाएगा। आप लोग इसे हिंदी को एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्या है, ध्यान दीजिए, I said, मैं इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि एग्जाम्पल आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि हिंदी आप लोग पढ़ ही लेंगे। तो ध्यान दीजिए क्या है यहाँ पर, यहाँ पर है हम लोगों का he said, he said to him you write a letter to your father. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए he said to him, तो सेड टू को हम लोग किसमें चेंज करते हैं, सेड टू को हम लोग टोल्ड में चेंज करते हैं, ये आप लोगों को पता होगा। तो यहाँ ही टोल्ड हो जाएगा और हिम है तो हिम उतार देंगे। उसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ पर दैट आ जाएगा। उसके बाद फिर ध्यान दीजिए यहाँ पर यू क्या है, यू हमारा सेकंड पर्सन है। अगर you second person है तो किसके अनुसार चेंज होगा, ये अपने ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। तो इसका ऑब्जेक्ट ये हो गया, मतलब इसका ऑब्जेक्ट नहीं है, ही का ऑब्जेक्ट जो है उसके अनुसार ये चेंज हो जाएगा यू। तो यहाँ पर ही का ऑब्जेक्ट क्या है, हिम है, तो इसके अनुसार जब चेंज होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ही, क्योंकि यहाँ पर हमें सब्जेक्ट चाहिए और यहाँ पर क्या था, ये ऑब्जेक्ट था, और यहाँ पर हमें चाहिए क्या, सब्जेक्ट चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ सब्जेक्ट हो गया ही। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर राइट था तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर रोट हो जाएगा। आ लेटर वैसे उतार दिए, टू हो गया। अब यहाँ पर दीजिए यू के हिसाब से यहाँ पर योर था, तो यहाँ पर ही के हिसाब से क्या हो जाएगा, हिज हो जाएगा पॉजिटिव केस। उसके बाद ये हमारा कंप्लीट हो गया, लिख देंगे। तो I hope आप लोगों का एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा होगा, बहुत ही अच्छे से समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, आगे ध्यान दीजिए क्या है अगला पॉइंट है हम लोगों का। ध्यान दीजिए जो बॉक्स में लिखा गया इसे आप लोगों के लिए, इसे आप लोग पढ़िएगा दो तीन बार तो अच्छे से समझ में आ जाएगा कि ऊपर कैसे चेंज किया जा रहा है। आगे ध्यान दीजिए अगला एग्जाम्पल क्या है, इसे फिर जूम कर लेते हैं ताकि और अच्छे से समझ में आ जाए।
देखिए एग्जाम्पल है क्या। अगला एग्जाम्पल है he said to them you are happy. He said to them you are happy. तो सेड टू यहाँ पर आ गया, किसमें चेंज कर देंगे, टोल्ड में। तो ही टोल्ड देम वैसे उतार लिए। फिर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या आ गया, दैट आ गया। उसके बाद यू क्या है हमारा, यू है सेकंड पर्सन, किसके अनुसार चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार, मतलब अपने पास वाले से। ये भी याद रखिए जब यू आ जाए तो अपने पास वाले से चेंज होगा, और अगर फर्स्ट पर्सन आ गया तो अपने से दूर वाले से लिए चेंज होगा। ध्यान दीजिए देम हो गया तो इस यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट फॉर्म में है, तो इसका सब्जेक्टिव फॉर्म क्या हो जाएगा, इसका सब्जेक्टिव फॉर्म हो जाएगा दे। तो यहाँ पर दे हो गया, यहाँ पर आर है कौन सा सिंपल प्रेजेंट टेंस में, तो इसका सिंपल पास्ट में प्लूरल में वर हो जाएगा, हैप्पी कर देंगे सही हो जाएगा। आगे ध्यान दीजिए, समझ में आ गया होगा। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, he said to you you are happy. तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या आ गया, यू आ गया है। तो यहाँ पर सेड टू का टोल्ड बदल दिए, सही है, यू का यू हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह क्या आ गया, दैट आ गया। अब देखिए you second person है, ऑब्जेक्ट में भी क्या है, यू है, तो इसका सब्जेक्ट भी क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट भी इसका यू हो जाएगा। और ये प्रेजेंट में, ये पास्ट में हो गया, बाकी सेम है। तो आप लोगों को इसीलिए ढेर सारे एग्जाम्पल लिया जा रहा है ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। और बॉक्स वाला तो आप लोगों को पढ़ना ही है, इसको पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है ध्यान दीजिए। अगला एग्जाम्पल क्या है, अगला एग्जाम्पल है हम लोगों का, ये भी ध्यान दीजिए। जितने भी चेंज तरीके से बन सकते हैं हम सब डिस्कस करेंगे। ध्यान दीजिए अगला एग्जाम्पल है he said to her, he said to her you are happy. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए, he said to, said to का क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। ये हम आप लोगों को बार बार बता ही चुके हैं। और हर का हर हो जाएगा क्योंकि ये रिपोर्टिंग वर्ब है, इसमें हम लोग चेंज नहीं करते हैं। आगे कॉमन इन्वर्टेड कॉमा की जगह दैट हो जाएगा। उसके बाद यू हमारा क्या है, सेकंड पर्सन, अपने ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। तो ऑब्जेक्ट क्या है, हर, तो हर हमारा पजेसिव केस है किसका, सी का, तो इसका सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, इसका सब्जेक्ट हो जाएगा सी। उसके बाद ये प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो ये सिंपल पास्ट में बदलेगा वाज में क्योंकि ये एक वचन है। उसके बाद हैप्पी, तो ये भी क्लियर हो गया। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए।
जो बॉक्स में लिखा गया वो आपके लिए लिखा गया, उसे आप लोग पढ़ लीजिएगा कि ये बॉक्स में लिखा क्या गया है। इसे आप लोग पढ़ेंगे तो जो ऊपर किया गया है वो समझ में आ जाएगा, और अगर इसे पढ़ेंगे तो ये भी समझ में आ जाएगा। जो इसमें किया गया वही बॉक्स में लिखा गया है। तो आगे ध्यान दीजिए, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं और क्या है। उसके बाद फिर ध्यान दीजिए एक एग्जाम्पल और हमारे पास आ गया। उसके बाद थर्ड पर्सन चेंज करने का नियम आ जाएगा। ध्यान दीजिए अगला एग्जाम्पल क्या है हम लोगों का। अगला एग्जाम्पल है, अगला एग्जाम्पल है he said to me you are happy. अब देखिए सेड टू को किसमें चेंज कर दिए, टोल्ड में, और मी का मी रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाएंगे तो दैट आ गया। अब फिर देखिए यू क्या है हम लोगों का, यू हम लोगों का है सेकंड पर्सन, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या है, जो पास में है, जो पास में वही देखना है, पास में मी है तो ये किसका ऑब्जेक्ट है, आई का, तो यहाँ पर इसका क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। अब यहाँ पर ये क्या है, सिंपल प्रेजेंट टेंस, तो यहाँ पर आई के साथ वाज लगता है पास्ट में, उसके बाद हैप्पी लिख देंगे, ये भी सही हो जाएगा। तो फिर यहाँ पर आप लोगों के लिए एक बॉक्स है, उसे आप लोगों के लिए पढ़ना है आप लोगों को, ध्यान दीजिए। आगे बढ़ते हैं थर्ड पर्सन। थर्ड पर्सन तक आज हम लोग क्लास करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। यदि आप लोगों का कोई भी कमेंट हो अकॉर्डिंग टू क्लास तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कि क्लास आप लोगों को कैसी लगी है, कमेंट ज़रूर करिएगा। थर्ड पर्सन बदलने के नियम ध्यान दीजिए क्या हैं। Third person he, his, him, she, her, hers, they, their, them ज्यों का त्यों बने रहते हैं, मतलब इसमें कोई चेंज नहीं होता है, इसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। ये सबसे आसान होता है। जैसे ध्यान दीजिए क्या है, डायरेक्ट फॉर्म में he said to her, इसे मैं जूम कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। ध्यान दीजिए क्योंकि आप लोग थ्योरी समझ में आ गई होगी। He said to her he is very happy. तो यहाँ पर ध्यान दीजिए सेड टू को किस में चेंज कर दिए, सेड टू को हम लोग चेंज कर दिए हैं टोल्ड में। उसके बाद हर है तो हर ही रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा जगह क्या कर दिए हैं, दैट कर दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर ही क्या है, ही हम लोगों का थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन वैसे भी नो चेंज होता है, तो यहाँ हम लोग इसको क्या कर देंगे, ही में रहने देंगे। अब देखिए इज है तो इज का क्या हो जाएगा, वाज हो जाएगा, बाकी उसी तरीके से उतार देंगे। तो I hope आप लोगों को ये भी समझ में आ गया होगा। तो यहीं से हम लोग वीडियो को समाप्त करते हैं। यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हुआ है, आप लोगों को हेल्पफुल लगा, तो वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर कर दीजिएगा जहां भी हो सके, और चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी बोल दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को डेली बेसिस पर वीडियो मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो यहाँ से ये हम लोगों की क्लास समाप्त होती है। I hope आप लोगों को खूब अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने अपनी पूरी को, पूरी कोशिश की थी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।